नमस्ते, मैं preeti Sharma एक बार फिर आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत हुई एक नई टॉपिक के साथ। आज हम बात करेंगे कथक नृत्य में अंग संचालन का क्या महत्व है। अंग संचालन का नाम सुनते ही एक छोटी सी डेफिनेशन हमारे माइंड में आती है। अंग संचालन तीन प्रकार के होते हैं, अंग, प्रत्यांग और उपांग। बट ऐसा नहीं है। अंग संचालन का एक और पहलू है जिससे आज तक भी बिगनर्स का भी और हम जैसे लोगों का भी साक्षात्कार नहीं हो पाया है। इनफैक्ट जिस तरीके से डांस में हमें वेरी फर्स्ट डे बताया जाता है कि आप जब भी डांस स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे अराल मुद्रा रखेंगे और जब भी हाथ यहाँ से बाहर जाएगा तो वो पताका मुद्रा में जाएगा। जब भी आपको नृत्य में मोर दिखाना है तो मयूर मुद्रा का प्रयोग करना है, अगर त्रिशूल दिखाना है तो त्रिशूल मुद्रा का प्रयोग करना है, कुछ भी लिखना है तो अराल मुद्रा का प्रयोग करना है। जिस तरीके से हमें इस चीज़ का ज्ञान है कि किस चीज़ को प्रेजेंट करने के लिए हमें किस मुद्रा का यूज़ करना है, उसी तरीके से हमें इस चीज़ की समझ होनी भी बहुत ज़रूरी है कि नृत्य में जो हम सम लगा रहे हैं, चक्कर ले रहे हैं, हाथ फैला रहे हैं, अभिनय कर रहे हैं या अभिनय में जिस भी पोज में हम खड़े हैं या बैठे हैं, वो किस अंग संचालन के अंतर्गत आता है। अंग संचालन का एक और दूसरा पहलू है जिसके पांच भाग हैं, जिसको पांच भागों में बांटा गया है, जिसमें आपके जेस्चर और पोस्चर को लिया गया है। आपकी बॉडी का जो ये एरिया है, इससे जो भी चीज़ आगे जाती है वो अंग संचालन के दूसरे पहलू में आती है। अंग संचालन का जो दूसरा पहलू है वो मैंने अभी आपको बताया कि उसके पांच भेद हैं। पहला भेद भेद है अंचित अंग संचालन। अंचित अंग संचालन का अर्थ है आवश्यकता के अनुसार अपने अंगों को फैलाना। अब कथक नृत्य में हम अपने अंग कहाँ फैलाते हैं? जनरली हम इस तरीके से रहते हैं, लेकिन जब हम कभी भी कोई भी सम लगाते हैं तो हम अपनी बॉडी को फैलाकर सम लगाते हैं, अपनी बॉडी के एरिया से बाहर जाके, यानी कि आवश्यकता के अनुसार अपने अंगों को ब्रॉड करके फैला के हम अंचित अंग संचालन के अंतर्गत प्रस्तुत करते हैं। अब ये बात रही कि हम अपनी बॉडी को फैलाते कहाँ हैं। सेम इसी तरीके से कथक नृत्य में हम अपनी बॉडी को समेटते कहाँ पर हैं। समेटने की क्रिया कुंचित अंग संचालन के अंतर्गत आती है। कथक नृत्य में जब भी आप कोई अभिनय करते हैं, उस अभिनय में यदि आप डर रहे हैं, घबरा रहे हैं, खुद को बचा रहे हैं, तो यह सारी क्रियाएं कुंचित अंग संचालन के अंतर्गत आती है। मैं इसको आप एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाना चाहूँगी। अभिसारिका का जो गद्भाव है उसमें जब अभिसारिका जाती हैं तो रास्ते में उनको सांप मिलता है, तो जब उस सांप को देख के वो घबराती हैं, डरती हैं, पीछे हटती हैं, तो ये जो भी क्रियाएं वो कर रही हैं जिसमें वो अपनी बॉडी को समेट रही हैं, घबरा रही हैं, ये सारी क्रियाएं कुंचित अंग संचालन के अंतर्गत आती है।
आगे जब भी आप नृत्य की प्रस्तुति करें तो आप इन अंग संचालनों का ध्यान रखते हुए नृत्य की प्रस्तुति करें, ताकि आपको समझ हो कि मैं यहाँ पे घबरा रही हूँ, डर रही हूँ, खुद को समेट रही हूँ, तो इसका मतलब यह सारी क्रियाएं कुंचित अंग संचालन के अंतर्गत आती हैं। इसी का एक और एग्जाम्पल मैं आपको देना चाहूँगी जिसमें अंचित अंग संचालन और कुंचित अंग संचालन दोनों का प्रयोग होता है। मैं आपको एक वर्षा का उदाहरण देना चाहूँगी। जब आपने आपका गोवर्धन लीला है, उसमें इंद्र देख क्रोध करत सननन पुरवाई चलत, जब हवा चल रही होती है, बिजली कड़क रही होती है, बारिश होती है बहुत तेज, तो उस बारिश से बचने के लिए हम इस तरीके के कुछ मूवमेंट कथक नृत्य में यूज़ करते हैं। तो जब भी हम समेट रहे हैं, जब हम बारिश से बच रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हमारी बॉडी श्रिंक हो रही है, हम खुद को बचा रहे हैं। तो समेटने की क्रिया जहाँ पर भी कथक नृत्य में प्रयोग होती है वो कुंचित अंग संचालन के अंतर्गत आती है। इसी तरीके से जब हम वर्षा को, वर्षा का आनंद लेते हैं, कहीं भी नृत्य में अगर हम प्रस्तुति कर रहे हैं कि हम खोल के वर्षा का एंजॉय कर रहे हैं, उसको फील कर रहे हैं, तो जहाँ पर भी ये हाथ आपके फैले, आपकी जेस्चर पोस्चर से बाहर गए, वह सब कुछ अंचित अंग संचालन के अंतर्गत आता है। तो इस एक एग्जाम्पल के थ्रू मैंने, मुझे लगता है कि आप लोगों को समझ में आया होगा कि कुंचित अंग संचालन के अंतर्गत आपने क्या किया, बॉडी को समेटा, और अंचित अंग संचालन के अंतर्गत आपने फैलाया। तो इससे ये दोनों अंग संचालन हम क्लियर होते हैं। हम आगे बढ़ते हैं। आगे है रेचित अंग संचालन। इसके अंतर्गत जब भी आप अपनी बॉडी को खींचते हैं, बढ़ाते हैं, तानते हैं, तो यह क्रिया रेचित अंग संचालन के अंतर्गत आती है। अब हम अपनी बॉडी को कथक नृत्य में खींचते कहाँ हैं? दश अवतार में जब हम अमृत मंथन दिखाते हैं तो वहाँ पे हम उस पहाड़ को खींचते हैं। तो ये जो खिंचाव खिंचाव जहाँ पर भी आप कथक नृत्य में प्रेजेंट कर, करेंगे किसी भी क्रिया के थ्रू, अभिनय में या गतभाव में, तो जो खींचना और ब्रॉड करने वाला मूवमेंट आप जहाँ पर भी दिखाएंगे वह सब कुछ रेचित अंग संचालन के अंतर्गत आता है। इसके बाद आता है आक्षिप्त अंग संचालन। इसका अर्थ है झुकना। नृत्य में जिस भी क्रिया में आप झुकते हैं वह सब कुछ आक्षिप्त अंग संचालन के अंतर्गत आती है। जैसे कि नमस्कार करना, किसी भी देव की स्तुति करते हुए उनको नमन करना, जहाँ पर भी आप झुके वह सारी क्रियाएं आक्षिप्त अंग संचालन के अंतर्गत आती है। ये बात रही बॉडी को फैलाना कहाँ है, बॉडी को समेटना कहाँ है, बॉडी को ब्रॉड कहाँ दिखाना है, झुकना कहाँ है। इसी तरीके से एक बहुत छोटी सी चीज़ है जो हम कथक नृत्य में यूज़ करते हैं, वो है झटकना।
विक्षिप्त अंग संचालन का ही अर्थ है झटकना, यानी कि जहाँ पर भी कथक नृत्य में आप झटकते हैं वह सारी क्रियाएं विक्षिप्त अंग संचालन के अंतर्गत आती हैं। मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। जब हम राधा कृष्ण की छेड़छाड़ दिखाते हैं, कृष्ण जी राधा जी का हाथ पकड़ते हैं और राधा जी झटके से अपनी कलाई छुड़ाकर वहाँ से चली जाती हैं। तो ये जो झटका है, यही क्रिया, इसी को विक्षिप्त अंग संचालन कहते हैं। मैं एक और एग्जाम्पल आपको देना चाहती हूँ। हम पनियारन का अगर भाव दिखाते हैं कि राधा जी मटकी लेकर जा रही हैं, कृष्ण जी आते हैं, पत्थर लेते हैं, पत्थर लेते हैं, फोड़ते हैं। अगर बाई चांस मटकी नहीं फूटी तो उनको इधर उधर से घेरते हैं, फिर वो मटकी छीनने की कोशिश करते हैं। तो ये जो छीनने की कोशिश है, यह सब कुछ विक्षिप्त अंग संचालन के अंतर्गत आती है। तो अब से जब भी आप नृत्य करें, नृत्य में कोई भी प्रस्तुति करें, वो अभिनय हो या गतभाव हो, ठुमरी हो, कुछ भी, आप अब से इन अंग संचालनों का ध्यान रखते हुए अपने नृत्य की प्रस्तुति करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। क्योंकि अभी तक हमें भी इस चीज़ की नॉलेज नहीं थी। जब लास्ट ईयर हमने एग्ज़ाम दिया तो हमें हमारे एग्जामिनर ने हमसे क्वेश्चन किया कि ये जो अभी आपने पनिहारन के गतभाव में ये कृष्ण की छेड़छाड़ में जो मटकी दिखाई है, ये किस अंग संचालन के अंतर्गत आती है? मुझे भी औरों की तरह तीन ही डेफिनेशन पता थी। अब मैं सोचने लग गई, अंग, प्रत्यंग या उपांग। और फिर मुझे लगा नहीं नहीं, इसमें तो आइज़ दिखाते हैं, इसमें तो बॉडी के ये वाले अंग हम दिखाते हैं। तब उन्होंने इस चीज़ के लिए मुझे गाइड किया कि ये जो जनरल तीन अंग संचालन आप पढ़ते हैं, इससे हटकर भी पांच और अंग संचालन होते हैं जिसमें आपकी बॉडी का जेस्चर और पोस्चर दिखाया जाता है। तो मुझे लगता है हम ही सभी कथक डांसर्स को उन तीन अंग संचालन के उन तीन संचन तीन अंग संचालन के अलावा इन बाकी पांच अंग संचालनों का ज्ञान होना भी अत्यावश्यक है। तो मुझे लगता है कि आपको आगे अब काफ़ी हेल्प मिलेगी इस वीडियो को इस वीडियो को मद्देनज़र रखते हुए ही आप अपने ang sanchalan को करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा होगा। तो आज का टॉपिक मैं यहाँ समाप्त करती हूँ, फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। नमस्ते।